गाइस अपने पिछले वीडियो में हम लोगों ने एरे के बारे में देखा था कि एरे क्या होता है। आज हम लोग एरे पर कुछ ऑपरेशंस करेंगे, देखेंगे कि यार एरे की लेंथ कैसे पता चलती है, कुछ अच्छे इंटरेस्टिंग प्रोग्राम्स बनाएंगे। मैं जल्दी से यहाँ पर एक फ़ाइल बना लेता हूँ, बिना टाइम को वेस्ट करते हुए। उस फाइल का नाम मैं रखने वाला हूँ C W H underscore twenty seven, क्योंकि ये ट्वेंटी सेवन वीडियो है हमारा प्लेलिस्ट का। अगर आप लोगों को नहीं मालूम तो यहाँ पर आप लोग प्लेलिस्ट एक्सेस कर सकते हो। मैंने आप लोगों को बता दिया है कहाँ पर है प्लेलिस्ट, आप लोग कर लेना यार एक्सेस, क्योंकि काफ़ी लोग जो है बीच से देखते हैं वीडियो को। मैं नहीं चाहता कि आप लोग यार वीडियो बीच से देखो। ये जो है हमारा प्लेलिस्ट है जो यहाँ पर, इसमें 26 वीडियोस हैं कुल, तो 26 वीडियोस आप लोगों को यहाँ पर दिख जाएंगे। ये सत्ताईसवां वीडियो है, मैंने सब आप लोगों को पिछले वीडियो में इंट्रोडक्शन बताया था एरे का। आज हम लोग उसी चीज़ को आगे बढ़ाने जा रहे हैं, ठीक है। सो एरे हमने देखा था कि collection of similar types of data होते हैं, इसमें एक्सेस यानी कि रिट्रीवल एलिमेंट्स का फास्ट होता है, आप उसकी इंडेक्स से उसको एक्सेस कर सकते हैं, एलिमेंट्स को सेट कर सकते हैं, एलिमेंट्स को प्रिंट कर सकते हैं। तीन तरीके बताए थे एरे बनाने के। अब बात करते हैं एरे की लेंथ की, ठीक है। तो एरे के अंदर एक लेंथ प्रॉपर्टी होती है जो कि उसकी लेंथ जो है उसके बारे में बताती है और वो एरे की लेंथ देती है। जैसे कि अगर हमने ये मार्क्स एरे जो बनाया है, मैं एक काम करूँगा अपने 26वें वीडियो से ये वाला जो हमारा एरे है इसको ले आऊँगा और सिर्फ इतना लिखने से मेरा ये मार्क्स एरे बन जाएगा, ठीक है। अगर मैं आप लोगों को साउट करके मार्क्स ज़ीरो दिखाऊं तो आप लोग यहाँ पर देखोगे, राइट क्लिक करके रन करता हूँ इसको, तो आप लोग यहाँ पर देखोगे 98 आ रहा है मार्क्स ज़ीरो। मार्क्स वन करूँगा तो क्या आएगा, मार्क्स वन करूँगा और इसको रीरन करूँगा तो 45 आएगा। तो 0 1 2 3 4, 0 से 4 तक जाएगा, 5 लिखोगे तो एरर आएगा। और ये सब हमने देख लिया है, हमारा ये एरे बन गया, इसकी लेंथ 5 है। अच्छा, अगर मैं मार्क्स डॉट लेंथ लिखूँ, ये देखो, अरे मैंने यहाँ पर मार्क्स डॉट लेंथ लिखना था, ठीक है, मैंने मार्क्स डॉट लेंथ लिखा, ठीक है, और मैं इसको रन करूँ तो क्या आएगा, ये देखो हमें 5 मिला। तो मार्क्स डॉट लेंथ लिखने से हमको एरे की लेंथ मिल जाती है। इसका मतलब हम इस एरे की लेंथ का इस्तेमाल कर सकते हैं। कभी भी हमें किसी एरे की लेंथ पता करनी है कि भाई उसमें कितने एलिमेंट्स हैं, तो हम सीधे उस एरे का नाम डॉट लेंथ लिख सकते हैं। अच्छा, क्या हम एक फ्लोटिंग पॉइंट एरे बना सकते हैं कुछ इस तरह से? हाँ बना सकते हैं। अगर मैं मार्क्स को एक फ्लोटिंग पॉइंट एरे बनाना चाहूँ कुछ इस तरह से, मैं इसको ज़रा कुछ ऐसे कर देता हूँ, सेव किया मैंने इसको। अगर मैं इसको कुछ इस तरह से बनाऊं तो क्या ये बन सकता है? तो यहाँ पर मैं इसको अगर रन करूँ, मार्क्स डॉट लेंथ करूँ, तो हाँ यार ये बन सकता है और 5 ही यहाँ पर दिखा रहा है। अच्छा, अगर मैं यहाँ पर मार्क्स ज़ीरो करूँ, अभी मैं यहाँ पर साउट लिख के मार्क्स ज़ीरो करूँ तो मुझे क्या मिलेगा, मुझे 98.0 यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर 98.1 और 45.7, और मुझे एफ भी लिखना पड़ेगा यार क्योंकि ये फ्लोटिंग पॉइंट नंबर्स हैं, या 79.87 एफ, 99.0 एफ, मान लो कुछ इस तरह से भी अगर हमारे पास मार्क्स हैं तो हम ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। खैर इतने प्रिसीजन में तो किसी स्कूल में नहीं मिलते हैं मार्क्स, पॉइंट फाइव तक मिलते हैं, आधा मार्क मिल जाता है, बट तो इसलिए ऐसे इसको रियलिस्टिक रखते हैं थोड़ा सा, ठीक है। पॉइंट सेवन नंबर तो किसी को नहीं मिलता है, अगर आपके स्कूल में मिलता है तो मुझे बताओ यार कि किस हिसाब से मिलता है point one point two number, ठीक है। तो यहाँ पर देखो 98.5 आ गया, मार्क्स जीरो लिखा तो यानी ये वाला प्रिंट हो गया। अगर मैं यहाँ पर टू कर दूँ तो यहाँ से ज़ीरो वन टू करके गिनती कर लेना, 79.5 आएगा। तो किसी भी डेटा टाइप का एरे आप लोग बना सकते हो। क्या स्ट्रिंग का एरे बन सकता है? हाँ यार स्ट्रिंग का एरे भी बन सकता है। अगर मैं यहाँ पर स्ट्रिंग ऐसे करके लिखूँ स्टूडेंट्स और मैं ऐसे लिखूँ हैरी, रोहन, शुभम, लवेश, ठीक है, इस तरह से अगर मैं लिखूं तो ये भी आ जाएगा, ठीक है। तो मैं अगर इसको अभी रन करूँ आप लोगों को मार्क्स डॉट लेंथ करूँगा तो यहाँ पर चार आएगा, एक दो तीन चार आना चाहिए। अच्छा स्टूडेंट्स मुझे लेंथ लेंथ लिखना पड़ेगा, अगर स्टूडेंट की लेंथ चाहिए तो यार मार्क्स डॉट लेंथ थोड़ा ना लिखूंगा, स्टूडेंट डॉट लेंथ लिखूंगा, ठीक है। तो एक काम करता हूँ ज़रा इसको ना नीचे ले आता हूँ कट करके, ठीक है। तो मैं बस आप लोगों को दिखा रहा हूँ स्टूडेंट्स डॉट लेंथ और स्टूडेंट टू लिखूंगा, जीरो वन टू मुझे शुभम दिखना चाहिए स्टूडेंट टू लिखने पर। तो मुझे यहाँ पर स्टूडेंट की लेंथ चार, यानी कि ये जो एरे है इसकी लेंथ चार, और मुझे यहाँ पर स्टूडेंट्स टू की जगह शुभम दिख रहा है, जीरो वन टू ये वाला एलिमेंट दिख रहा है। तो किसी भी टाइप का हम लोग एरे जो है वो बना सकते हैं। तो ये तो सिर्फ एक डेमोन्स्ट्रेशन था, इनफैक्ट ये फ्लोट मार्क्स भी डेमोन्स्ट्रेशन था, ठीक है। तो इसको मैं सिर्फ ऐसे कमेंट आउट करके रख देता हूँ, ठीक है। बाकी यार आप लोग इसको जो है और ट्राई कर लेना, थोड़ी प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है। बाकी मैं मुद्दे पे आता हूँ और मुद्दे की बात करता हूँ। यहाँ पर जो है मैंने एक मार्क्स बनाया, मार्क्स डॉट लेंथ लिखा और उसके बाद मार्क्स टू लिखा, ठीक है। और इस चीज़ को भी मैं ऊपर ही भेज देता हूँ यार, क्योंकि ये सारा का सारा डेमो है जो मैंने आप लोगों को दिखाया था, ठीक है। इसको यार एक मल्टी लाइन कमेंट बना देता हूँ, ठीक है, और ऐसे कर देते हैं, ठीक है। हम्म। अब यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, हमने मार्क्स डॉट लेंथ कर दिया, मार्क्स टू कर दिया। अगर मैं नोट्स में आऊँ तो मैंने लिख रखा है कि भाई arrays have a length property which gives the length of the array, यानी कि जो आपके एरे की लेंथ है वो आप लोग एरे डॉट लेंथ लिखकर एक्सेस कर सकते हैं। जब मैं यहाँ पर मार्क्स डॉट लेंथ लिखता हूँ तब ये पाँच देगी, क्योंकि मार्क्स एक रेफरेंस है एक ऐसे एरे की तरफ जिसके अंदर पाँच एलिमेंट्स हैं। तो मार्क्स डॉट लेंथ मुझे क्या देगा, मार्क्स डॉट लेंथ यहाँ पर मुझे पाँच देगा, क्योंकि मार्क्स में पाँच एलिमेंट्स थे, यहाँ पर मैंने पाँच एलिमेंट्स मार्क्स में रखे हुए हैं। अब मैं आगे बढ़ूंगा और आप लोगों को बताऊंगा एक एरे को डिस्प्ले कैसे किया जाता है, यानी कि एक एरे अगर आप डिस्प्ले करना चाहते हैं तो वो कैसे कर सकते हैं। अगर मैं आप लोगों को एक एरे दूं, यानी कि यही वाला एरे दूं अगर मैं आपको, तो आप कैसे डिस्प्ले करोगे। एक बहुत ही नाइव तरीका डिस्प्ले करने का ये है, और नाइव का क्या मतलब होता है? नाइव का मतलब होता है बड़ा सस्ता सिंपल सा मेथड, ठीक है। नाइव मासूम को बोलते हैं, लेकिन बहुत ही सिंपल सा मेथड, मतलब कि ज़्यादा जिसको एडवांस, जो एडवांस ना हो उसको नाइव बोलते हैं, ठीक है। ज़ीरो वन टू थ्री, ठीक है। और फोर भी होगा इसमें, पाँच है ना लेंथ, फोर भी होगा, फोर भी लिखता हूँ। और ये देखो सारे मार्क्स यहाँ पर आ गए और इसकी लेंथ भी आ गई है, ठीक है। यहाँ पर ये जो मार्क्स डॉट लेंथ है उसकी वजह से पाँच दिखा रहा है यहाँ पर, और उसके बाद पूरा एरे यहाँ पर डिस्प्ले हो गया, ठीक है। तो मैं इसको ऐसे लिख देता हूँ, मैं इसको कमेंट आउट ही कर देता हूँ यार, मार्क्स की लेंथ जो है वो पाँच देगी, इतना जानना हमारे लिए काफ़ी है। इसको रन करूँगा 98 से लेके सारे एलिमेंट्स जो है वो शो करेगा। अब यहाँ पर आपको एक बात बताता हूँ, क्या ये सबसे अच्छा तरीका है इसको प्रिंट करने का एरे को? क्योंकि यार देखो अगर मैं वेरिएबल्स बनाता तब भी तो ऐसे ही प्रिंट कर सकता था, फिर मैं एरे क्यों बना रहा हूँ, एरे के साथ मेरे को क्या फ़ायदा मिलने वाला है? तो मैं फॉर लूप की सहायता से इसको डिस्प्ले कर सकता हूँ। अभी देखो यहाँ पर पाँच एलिमेंट्स है, इसलिए मैंने पाँच लाइनें इसमें लिख दी। अगर इसमें 500 एलिमेंट्स होते तब कितना मुश्किल होता मेरे लिए इतनी सारी लाइंस अपने प्रोग्राम में ऐड करना। क्या अच्छा लगता मेरा प्रोग्राम 500 लाइंस इंक्लूड करता हुआ? नहीं अच्छा लगता यार। इसीलिए हम लोग क्या करेंगे, फॉर लूप का इस्तेमाल करेंगे डिस्प्ले करने के लिए एरे को। और हम फॉर लूप को कहाँ से कहाँ तक रन करेंगे, हम कहेंगे आई से स्टार्ट करो, आई को लेकर जाओ मार्क्स डॉट लेंथ तक और आई को प्लस प्लस करो, यानी कि जितने एलिमेंट्स हैं तब तक चलाओ आई को। जीरो से लेके एन माइनस वन तक चलता है ये, जीरो से लेके लेंथ माइनस वन तक जाएगा, वही हम चाहते हैं। और साउट करके हम लिखेंगे मार्क्स आई, आई की वैल्यू यहाँ पर ज़ीरो से लेके एन माइनस वन तक जाएगी, जैसे कि मैंने आप लोगों को नोट्स में भी बताया था कि ज़ीरो से लेके एन माइनस वन तक ये वैल्यू जाती है, जहाँ n size of the array है, जो कि हमें एरे का नाम डॉट लेंथ से मिल गया है, ठीक है। इतना काफ़ी है। आई होप कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा इस चीज़ के लिए। अब मैं इसको रन करूँगा तो इट इज़ वेरी ऑब्वियस कि ये यही चीज़ प्रिंट करेगी जो ऊपर प्रिंट हुआ है। ज़ीरो से लेके चार तक एरे के आइटम्स को 98, 45, 79, 99, 80 और 98, 45, 79, 99, 80, इसने वही चीज़ प्रिंट करी, ठीक है। तो प्रिंट तो आप कैसे भी कर लो, एक ही चीज़ पड़ेगी, ठीक है। मैं काम करता हूँ, यहाँ पर लिखता हूँ प्रिंटिंग यूजिंग फॉर लूप, ठीक है। और उसके बाद ऊपर भी लिख देता हूँ कि भाई printing using naive method, printing using naive way, ठीक है। अब क्या इससे भी अच्छा तरीका हो सकता है एरे के एलिमेंट्स को प्रिंट करने का? देखो ये थोड़ी सी मेहनत हो गई यहाँ पे, मार्क्स आई, मार्क्स लेंथ, क्या कुछ ऐसा नहीं हो सकता कि मुझे पूरा कंटेंट ही मिल जाए, इस पूरे के पूरे एरे के सारे कंटेंट्स मुझे मिल जाए, ऐसा कुछ नहीं हो सकता क्या? हाँ यार ऐसा भी हो सकता है। तो देखो मैंने यहाँ लिखा है array can be displayed using a for loop, मैंने यहाँ पर इसको आपको करके बताया और मैंने ये बताया कि यार इसको एरे ट्रेवर्सल बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं इस चीज़ को? एरे ट्रेवर्सल बोलते हैं, यानी कि आप एरे को ट्रैवर्स कर रहे हो, आप ट्रैवल कर रहे हो एरे को पूरा, ठीक है।
क्विक क्विज क्या दिया, write a Java program to print the elements of an array in reverse order. अब अगर आप रिवर्स ऑर्डर में प्रिंट करना चाहते हो तो इसको एक क्विज को मैं सॉल्व कराता हूँ। आप डिक्रीमेंटिंग फॉर लूप का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। वो कैसे होगा, आप स्टार्ट करोगे marks dot length minus one से, ठीक है। कहाँ से स्टार्ट करोगे, marks dot length minus one से, यानी कि एन माइनस वन से स्टार्ट करोगे, और आप तब तक जाओगे जब तक आपका जो एरे की जो इंडेक्स है वो क्या है, greater than equal to zero है, क्योंकि मैं चाहता हूँ marks dot length minus one से उल्टी गिनती करते हुए ज़ीरो तक जाए, ठीक है, और आई माइनस माइनस, बस इतना करने से आपको उल्टा मिल जाएगा, ठीक है। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ इन रिवर्स ऑर्डर, और इसको भी मैं कॉपी पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है, इन रिवर्स ऑर्डर रन किया और ये देखो रिवर्स ऑर्डर में प्रिंट हो गया। 80 से स्टार्ट करते हुए 98 तक गया या 98 से 80 तक गया था। रिवर्स ऑर्डर में क्यों प्रिंट हुआ, सबसे पहले आई की वैल्यू क्या होगी, आई की वैल्यू होगी एन माइनस वन, यहाँ पे एन क्या है, इसकी लेंथ, लेंथ क्या है पाँच, फाइव माइनस वन फोर, तो मार्क्स फोर पहले प्रिंट हो जाएगा, फिर आई डिक्रीमेंट होगा मार्क्स थ्री हो जाएगा, फिर टू, फिर वन, फिर जीरो, लेकिन उसके बाद माइनस वन नहीं जाएगा आई, क्योंकि यहाँ पर मैंने लिखा है आई को greater than equal to zero होना पड़ेगा, इसलिए उल्टी गिनती में मैंने चलाया लूप। और ये इस तरह से आप लोग डिस्प्ले कर सकते हैं, displaying the array in reverse order, ठीक है। फॉर लूप से उल्टे ऑर्डर में आप एरे यहाँ पर डिस्प्ले कर सकते हैं, एरे के एलिमेंट्स को। ये हमारी क्विक क्विज थी, तो मैंने लिख दिया quick quiz displaying the array in reverse order for loop, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग एक और लूप के बारे में पढ़ेंगे जिसका नाम है For-Each Loop. अब ये For-Each Loop क्या होता है, देखो For-Each Loop क्या है कि आपको एलिमेंट देता है सीधे एरे के अंदर, यानी कि ये जो सिंटैक्स हमने लिखा ऊपर उसको ही थोड़ा अच्छा करने का तरीका है, यानी कि सिंप्लीफाई करने का तरीका है। For-Each Loop इंट्रोड्यूस हुआ नए वर्जन ऑफ जावा में, और अभी आप अगर यहाँ पर लिखोगे फॉर इंट एलिमेंट और एरे, तो जैसे मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, आप लिखोगे फॉर एलिमेंट और उसके बाद मार्क्स, यहाँ पर इंट एलिमेंट लिखोगे और मार्क्स लिखोगे तो आप लोगों को मिल जाएगा यहाँ पर एलिमेंट, ठीक है। अब ये क्या करेगा, ये एलिमेंट को एक एक करके मार्क्स में से लेकर आएगा, यानी कि सबसे पहले 98, फिर 45, फिर 79, फिर 99, फिर 80। तो ये सिंटेक्स बड़ा अच्छा सा है, सिंपल सा सिंटेक्स है, ठीक है, एकदम सिंपल सिंटेक्स और आप लोगों की ज़िंदगी आसान, ठीक है। तो क्विक क्विज लिखा मैंने, displaying the array in reverse order नहीं है, डिस्प्लेइंग द एरे है सिर्फ, और यहाँ पर For-Each Loop, ठीक है, For-Each Loop, printing using the For-Each Loop, और यहाँ पर इन रिवर्स ऑर्डर हटा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने printing using For-Each Loop लिखा और यहाँ पर अरे मैंने गलती से डीबग दबा दिया, कोई बात नहीं, इसको मैं स्टॉप करूँगा डीबगर को और मैं प्रोग्राम को रन करूँगा यार फिर से। देखो printing using for each loop, देखो एलिमेंट्स तो वही हैं, तो ऐसा तो है नहीं कि जो आपके एलिमेंट्स हैं वो चेंज हो जाएंगे। आप चाहे फॉर लूप का इस्तेमाल करो, आप चाहे वाइल लूप का इस्तेमाल कर लो, आप फॉर ईच का इस्तेमाल कर लो, एलिमेंट्स वही प्रिंट होंगे। तो इनमें से कोई भी तरीका आप अपना सकते हो। अगर आपको सिर्फ एलिमेंट चाहिए अंदर, उसकी इंडेक्स से कोई मतलब नहीं है, तो आप लोग ये लूप यूज़ कर सकते हो, वरना आप लोग ये लूप यूज़ कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि ये वाला लूप यूजलेस है। कभी कभी हमको ये आई जो है इसकी वैल्यू भी चाहिए होती है, यहाँ पर आई की वैल्यू अवेलेबल नहीं है, आप देख लो चाहो तो सिर्फ एलिमेंट अवेलेबल है लूप के अंदर। यहाँ दो चीज़ें अवेलेबल है, आई अवेलेबल है और एलिमेंट भी अवेलेबल है। मार्क्स आई करके आप एलिमेंट भी प्राप्त कर सकते हो। तो दो चीज़ें यहाँ पर अवेलेबल है। तो इस चीज़ की समझ हमको लेके आगे चलना है कि भाई अगर हमको आई की वैल्यू भी चाहिए तब हम ये वाला लूप इस्तेमाल करेंगे, ठीक है, कूल। तो ये था For-Each Loop, बहुत सिंपल सी चीज़, सिर्फ सिंटेक्स इंडेक्स है, कॉन्सेप्ट उतना ज़्यादा नहीं है। हमने कॉन्सेप्ट एरे का देख लिया था कि भाई ये फास्टर रिट्रीवल के लिए यूज़ होता है, बाकी ये भी इसमें मोस्टली सिंटेक्स है। आई होप समझ में आ गया होगा। मैंने लेबल कर दिया है कोड को अच्छी तरह से, ताकि जब यार आप जाओ लिंक में क्लिक करो नीचे डिस्क्रिप्शन वाले लिंक में और जाओ मेरी साइट पर सारा कोड पड़ा होगा, तो आपको अच्छे से देख के समझ में आ जाए कि क्या चीज़ क्या है। तो ये जो चीज़ लिखवाई थी उसको अलग से कॉमेंट आउट कर दिया, फिर उसके बाद मार्क्स एरे बनाया, इसको तीन तरीके से प्रिंट किया, इनफैक्ट चार तरीकों से प्रिंट किया, एक रिवर्स ऑर्डर में भी प्रिंट किया। आई होप कि यार ये चीज़ क्लियर है आप लोगों को और समझ में आ गई है। सो गाइज ये जो नोट्स हैं ये मैं आप लोगों को दे दूंगा अगले टॉपिक के बाद। तो जैसे ही अगला टॉपिक खत्म होगा ये नोट्स आप लोगों को मिल जाएंगे। साइट पे मैं लगा दूंगा डाउनलोड के लिए, आप लोग वहाँ पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो, वहाँ पे उपलब्ध आप लोगों को करा दूंगा। उसी के साथ साथ अगर आपने ये playlist एक्सेस नहीं करी है तो उसको भी कर लेना एक्सेस, ये भी आप लोगों को मिल जाएगी। और उसी के साथ साथ अगर आप लोगों ने यार वीडियो लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो लाइक कर दिया करो, मुझे दिल से खुशी होती है जब वीडियो लाइक करते हो। और अगर आप व्हाट्सएप वगैरह पे शेयर करोगे इस playlist को तो मुझे और अच्छा लगेगा। बहुत सारे लोग स्क्रीनशॉट लेके इसका इंस्टाग्राम पे शेयर करते हैं, बहुत खुशी होती है। मैं उनकी स्टोरी वापस से लगाता हूँ और मैं चाहता हूँ कि यार जैसे ये वीडियो आप लोग देखो, आप सबके सब इसका स्क्रीनशॉट लेके मुझे इंस्टाग्राम पे प्लीज़ टैग करो और इस कोर्स को शेयर करो यार, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का फ़ायदा हो। मैं तो ये सारे नोट्स बना और प्रैक्टिस सेट्स बनाकर सॉल्यूशन के साथ सब कुछ आप लोगों को अवेलेबल करा दूंगा। आई होप कि आप कोर्स को एंजॉय कर रहे हो। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.